Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. West Bengal state ने अपना counselling schedule जारी कर दिया है, जिसके हिसाब से राउंड वन में पब्लिकेशन ऑफ नोटिस और शीट मैट्रिक्स दो तारीख तक आ गया है, जो आ चुका है। Online enrolment fee payment by candidates जो है वो पाँच तारीख तक की जाएगी। रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग है, चॉइस लॉकिंग छः तारीख तक की जाएगी। आठ तारीख को जो है रिजल्ट आ जाएगा। Reporting and admission of allotted candidates वो बारह तारीख तक करा जाएगा। एनआरआई कैंडिडेट्स जिनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना है वो भी ग्यारह तारीख तक का ही टाइम है उनके पास। राउंड टू के लिए नोटिस पंद्रह तारीख को जारी किया जाएगा। सत्रह तारीख तक उसमें आप अप्लाई कर पाएंगे और अठारह तारीख तक चॉइस फिलिंग भी कर पाएंगे। रिज़ल्ट की पब्लिकेशन जो होगी वो छब्बीस तारीख तक आपको एडमिशन मिल जाएगा और बाईस तारीख तक रिज़ल्ट भी पब्लिश कर दिया जाएगा। तो ये counselling schedule है। उसके बाद मोपअप राउंड का counselling schedule है, जिसमें आप देखेंगे कि ग्यारह मार्च तक उसका भी रिज़ल्ट आ जाएगा। कुल मिला के ये बारह, ग्यारह, चौदह मार्च तक की पूरी शेड्यूल उन्होंने जारी करी है। फिर स्ट्रे वैकेंसी राउंड का भी उन्होंने शेड्यूल जारी कर दिया, हालांकि ये बाद में कई बार इसमें कुछ बदलाव देखने को मिलते हैं। तो ये स्ट्रे वैकेंसी राउंड जो है उनका वो बीस मार्च तक चलने वाला है। Further round if any for dental AYUSH तो उसे बाद में बता दिया जाएगा। तो ये counselling schedule. इसके अलावा West Bengal State ने एक पूरा नोटिफिकेशन जारी किया है कि वहाँ पर कौन-कौन कैंडिडेट्स एलिजिबल हैं एडमिशन लेने के लिए अंडर ग्रेजुएट कोटाज में। तो वो बच्चे इस पूरे नोटिफिकेशन को पढ़ लें जो कि Telegram ग्रुप पर अवेलेबल है, जिसका कि लिंक भी मैंने प्रोवाइड किया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। So thank you so much for watching, keep supporting us.